नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. भदोही के जिला पंचायत चुनाव में माफिया बाहुबली एमएलसी बृजेश सिंह के बेटे ने एंट्री मारी। बाहुबली के बेटे की एंट्री के बाद जिले का सियासी तापमान काफ़ी बढ़ चुका है। आपको बता दें कि एमएलसी बृजेश सिंह के बेटे सिद्धार्थ सिंह ने शनिवार को भाजपा के अधिकृत प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ने के लिए पार्टी कार्यालय से आवेदन किया है। बाहुबली एमएलसी बृजेश सिंह के बेटे के जिला पंचायत चुनाव में एंट्री के बाद अब सियासी सरगर्मी तेज हो गई है और ऐसा माना जा रहा है कि पंचायत चुनाव इस बार काफ़ी दिलचस्प होगा। एमएलसी बृजेश सिंह के बेटे को भाजपा से टिकट मिलता है या नहीं, ये तो भविष्य तय करेगा, लेकिन जिला पंचायत के वार्ड नंबर तीन में लग रहे होर्डिंग और पोस्टर से जिले का सियासी पारा पूरी तरीके से चढ़ चुका है और सियासी बाजार काफ़ी गर्म है। आपको बता दें कि माफिया बाहुबली एमएलसी बृजेश सिंह भदोही वाराणसी चंदौली क्षेत्र से एमएलसी हैं, जबकि उनके बड़े भाई स्वर्गीय उदयनाथ सिंह उर्फ चुलबुल सिंह व बृजेश सिंह की पत्नी अन्नपूर्णा सिंह भी इस सीट से पूर्व एमएलसी रह चुकी हैं। इस बार भदोही की जिला पंचायत अध्यक्ष की सीट समान होने के बाद अब बाहुबली बृजेश सिंह के बेटे ने एंट्री मार दिया है और उनके बेटे के ताल ठोकने के बाद जिले का सियासी पारा पूरी तरीके से चढ़ चुका है। आपको बता दें कि माफिया बृजेश सिंह के बेटे ने भदोही ब्लॉक के वार्ड नंबर तीन से टिकट के लिए आवेदन किया है। जिला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी पर भदोही में दो से ढाई दशक तक काबिज रहे बाहुबली विधायक ब्रजेश मिश्रा के आठ माह पहले ही आशंका जताई थी कि पूर्वांचल के कई बाहुबली की नज़र भदोही के जिला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी पर है और ऐसा सही माना जा रहा है क्योंकि इस बार बाहुबली बृजेश सिंह के बेटे ने एंट्री मार दिया है। वहीं भदोही के इस सीट पर भाजपा विधायक रविंद्र त्रिपाठी भी जिला पंचायत चुनाव में काफ़ी रुचि दिखा रहे हैं। उनके भाई अनिरुद्ध तिवारी और बहू दिव्या तिवारी अलग-अलग सीटों से चुनाव लड़ना चाहते हैं। इसके लिए भाजपा कार्यालय में आवेदन भी किया गया है। बाहुबली बृजेश सिंह के बेटे के एंट्री के बाद भदोही में जिला पंचायत की कुर्सी पर काफ़ी चर्चा हो रही है और सियासी तापमान पूरी तरीके से चढ़ चुका है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।